नमस्कार मित्रों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप Acer की tablet ko Reset kaise karenge। दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा डिप्लोमा होल्डर्स को जो Acer की tablet वितरित की गई है, उस tablet को आप Reset kaise karenge। दोस्तों, जब आप अपनी tablet को ओपन करते होंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नीचे यहाँ पर आपको लिखकर आ रहा है this device belong to your organisation, और दूसरी बार यहाँ पर लिखकर आ रहा होगा this device belong to UP government. यानी इसका मतलब क्या है, सबसे पहले मैं आपको इसको हिंदी में करके बता देता हूँ। दोस्तों, this device belong to your organisation, इसका मतलब है कि यह उपकरण आपके संगठन का है, और this device belong to UP government, तो इसका मतलब है यह डिवाइस उत्तर प्रदेश सरकार की है। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा कि आप इस tablet ko Reset kaise karenge। इसके लिए आपको इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना है और वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखना है। इसके लिए आपको अपने tablet में सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा। अब आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम का। सिस्टम पर आपको क्लिक कर देना है तो आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट ऑप्शन, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, reset wifi mobile Bluetooth, reset app performance और erase all data factory reset. इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा और यहाँ पर लिखकर आएगा blocked by your IT admin. इसका क्या मतलब है, सबसे पहले मैं आपको इसे हिंदी में करके बता देता हूँ। दोस्तों, इसका हिंदी में मतलब है कि आपके IT व्यवस्थापक द्वारा अवरोधित किया गया है। यानी इसका यह मतलब है कि आपकी tablet में erase all data factory reset को आपके IT व्यवस्थापक के द्वारा अवरोधित किया गया है, यानी इस ऑप्शन को बंद कर दिया गया है। दोस्तों, आप अपनी इस tablet ko Reset नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, इस tablet ko Reset करने के लिए एक और तरीका है, अब मैं आपको उस तरीके के बारे में बता देता हूँ। उसके लिए आपको अपनी tablet को स्विच ऑफ कर देना है। tablet स्विच ऑफ करने के बाद अब आपको अपनी tablet में पावर ऑफ ऑन बटन और वॉल्यूम अप बटन, इन दोनों को एक साथ दबाकर थोड़ी देर के लिए रखना है, कुछ इस तरह से। तो ये आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, नंबर एक रिकवरी मोड, नंबर दो फास्ट बूट और नंबर तीन नॉर्मल। आपको वॉल्यूम अप बटन दबाकर रिकवरी मोड सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको वॉल्यूम डाउन बटन दबाकर इसे ओके कर देना है। जैसे आप वॉल्यूम डाउन बटन दबाकर ओके करेंगे तो यह रिकवरी मोड में चला जाएगा।
आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये रिकवरी मोड में आ चुका है और यहाँ पर आपको मात्र दो ही ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, रिबूट सिस्टम नाउ और पावर ऑफ का। यहाँ पर आपको कोई भी रीसेट या वी I P all data या V I P all data erase का ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है। दोस्तों, आप इस tablet ko switch off करके भी रीसेट नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, अब आपको पावर ऑफ ऑन बटन दबाकर इसे रिबूट कर देना है। दोस्तों, आपको बता दें कि आप इस tablet को ना तो स्विच ऑफ करके रीसेट कर सकते हैं और ना ही सेटिंग में जाकर इसे रीसेट कर सकते हैं। मित्रों, जो ये उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा Acer की tablet वितरित की गई है, इस tablet को आप रीसेट नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like, share and YouTube channel को subscribe करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।